Hello everyone, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम जुनैद है। तो आज हम लोग करने वाले हैं इस ring light की unboxing, जो कि टेन टेन इंच का ring light है और आपको यहाँ पे दिख जाता है नाइन फीट का tripod. तो फटाफट से चलिए इसे कर देते हैं unboxing और देखते हैं ये देखने में हमें कैसा लगता है और कितना यूज़ेबल है। ये आप पार्सल देख सकते हैं, ये मैंने मंगाया हुआ है अमेज़ोन से, जो कि मुझे मिला है करीब eight hundred and ninety eight rupees का। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाके इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए फटाफट से करते हैं इसकी unboxing. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कुछ इस तरह के पैकेज में आता है, पैक होकर के अमेज़ोन वाले जिसे पैक करके देते हैं। तो चलिए इसे फटाफट से करते हैं इसकी unboxing और निकालते हैं इसे बाहर और देखते हैं कैसा है हमारा tripod. याद रहे हमें इसे बहुत ही केयरफुली कट करना है, नहीं तो ये ख़राब हो सकता है हमारे अंदर की चीज़ें। तो चलिए सबसे पहले हम ring light के अनबॉक्स करते हैं। तो इस बॉक्स के अंदर हमें एक और बॉक्स देखने को मिल जाता है। चलिए इसे निकाल लेते हैं बाहर और इसे करते हैं हम साइड में, जिसकी बात हम tripod की बात हम बाद में करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारा ring light का बॉक्स, जो कि इस बॉक्स के अंदर एक अलग से और निकला हुआ है। यहाँ आप देख सकते हैं इसके फीचर्स लिखे हुए हैं कि एक fill light and beauty face ring light है और ये टेन इंच का है। यहाँ पे इसका साइज़ लिखा हुआ है। ये बना हुआ है हमारा ring light. और साइड में और पीछे आपको देखने को मिल जाते हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस। तो चलिए फटाफट से इसको निकाल लेते हैं बाहर। तो हमें कुछ इस प्रकार की पैकिंग में देखने को मिल जाती है हमारी ring light, जो कि ज़्यादा अच्छी पैकिंग में नहीं है। इसे करते हैं साइड में और निकालते हैं अपनी ring light को। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है ring light, जो कि इस तरह दिखती है। ये इसका वायर है। चलिए इसे खोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे एक हमें यूएसबी केबल मिल जाती है, जिसे हम अपने किसी भी चार्जर में कनेक्ट करके इसे चार्जर एडाप्टर में कनेक्ट करके इसे यूज़ कर पाएंगे। और इसका वायर देख सकते हैं आप, कुछ इतना लंबा है जो कि इनफ है। चलिए और बाकी चीज़ देख लेते हैं। ये हमारा मिल जाता है tripod के ऊपर लगाने का स्टैंड, जिसमें हम अपनी ring light को ऐसे फिक्स कर सकते हैं यहाँ से इसकी हेल्प से।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमें मिल जाता है एक फ़ोन माउंट करने का स्टैंड, जिसमें हम अपना फ़ोन को माउंट कर सकते हैं। तो जो कि ठीक है, ज़्यादा अच्छी क्वालिटी नहीं है इसकी, बट इस प्राइस रेंज में, इस बजट के हिसाब से बहुत सही है। आपको अगर बजट में ring light लेनी है तो आप इसके लिए जा सकते हो। तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं इसको असेंबल। तो इसे हमें यहाँ पे लगा देना है ऐसे, और ये जो आप देख रहे हैं इसका रिंग, इसे हमें यहाँ पर ऐसे टाइट कर देना है। तो टाइट होने के बाद कुछ इस प्रकार का दिखता है ये। और यहाँ पर इसका स्टैंड है जो कि इस ring light में यहाँ पर लग जाता है, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा। तो इसे भी रखते हैं नीचे और इसे देख लेते हैं। यहाँ से आप इसे 360 डिग्री मूव कर सकते हैं, जैसे भी आप इसे लूज़ करके यहाँ से अपने अकॉर्डिंग इसका एंगल सेट कर सकते हैं। वो हॉरिजेंटली आपको रखना है तो हॉरिजेंटली आप फ़ोन अपना इसे सेट कर सकते हैं, वर्टिकल रखना है तो आप वर्टिकल इसे सेट कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग इसे आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इसे लगा लेते हैं अपनी ring light में। ये बहुत ही आसानी से यहाँ पर हमें लग जाता है। तो चलिए इसे लगाते हैं, फिर देखते हैं। तो ये देखिए, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये हमारा यहाँ पे लग गया है स्टैंड फ़ोन माउंट करने वाला। आप इसे ring light के अकॉर्डिंग इसे आप मूव कर सकते हैं। आपको जैसे इसे रखना है आप ऐसे ऐसे घुमा सकते हैं, मूव कर सकते हैं। तो चलिए इसे रखते हैं अब हम लोग साइड में और आ जाते हैं अपने tripod की तरफ। तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं tripod की unboxing और देखते हैं हमें tripod की क्वालिटी कैसी मिलती है। तो आप देख सकते हैं हमारा tripod कैसे इस बॉक्स के अंदर पैक आया हुआ है। और ये रहा हमारा tripod, जैसा कि आपको सामने दिख रहा होगा। तो बॉक्स को रखते हैं साइड में और ओपन करते हैं हमारे tripod को। तो आपको यहाँ पे ये tripod दिख जाता है। यहाँ आप इस ring light को अपने यहाँ पर आप ऐसे अटैच कर सकते हैं इस tripod में। तो अभी इसे मैं असेंबल करके दिखाऊंगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये tripod पे आपको देखने को मिल जाते हैं। ये इसके टाइट और लूज़ करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है एक स्विच। इसे आप जितना चाहिए नाइन फीट तक आपका जो है लॉन्ग हो सकता है और नाइन फीट काफ़ी हाइट है, आप अपने हाइट के अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं इसके स्विच के हिसाब से। और ये यहाँ से टाइट हो जाता है, इससे इसकी स्टेबिलिटी बनी रहती है। यहाँ से इसे लूज़ करके हम इसे खड़ा कर सकते हैं। ये रहा हमारा tripod और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी ring light जो कि कुछ इस प्रकार की दिखती है। इसके अंदर हमें ये देखने को मिल जाता है एक स्विच। ये जो हमारी ring light है ये टेन इंचेस में आती है और बहुत ही बजट फ्रेंडली ये लाइट है। आप अगर इसे नॉर्मल यूज़ करना चाहते हैं अपनी selfie लेने के लिए या फिर इंस्टाग्राम पोस्ट करने के लिए या वीडियोस बनाने के लिए यूट्यूब पर, तो आप इसके लिए जा सकते हैं। मैं इसे इतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता क्योंकि इसकी जो साइज़ है ये बहुत ही छोटा है, मीन्स इसकी लाइट ज़्यादा ब्राइट नहीं है। अभी हम लोग इसकी लाइट भी टेस्ट करके देखेंगे कि ये कैसा रिस्पॉन्स देता है। तो बाकी अगर आपको बजट पे एक tripod लेना है तो आप इसके लिए जा सकते हैं और इसके साथ में आपको एक मिल जाता है tripod. और आपको बजट में एक ring light लेनी है तो आप इसके लिए जा सकते हैं। ये सिंगल ring light ही मिलती है, बट मैंने इसे tripod के साथ वाला मंगाया मंगाया हुआ है। तो आप अगर बजट में एक ring light लेना चाहते हैं तो आप इसके लिए जा सकते हैं और आपको इसके साथ में मिल जाता है एक tripod जिसकी अच्छी खासी हाइट है। आप इसे अपनी हाइट के अकॉर्डिंग जैसे आपको रखना है आप इसे रख सकते हैं। बहुत ही यूज़ेबल है ये और बहुत ही कॉम्पैक्ट है। आप इसे अपने बैग में भी रख सकते हैं और जब आपको ज़रूरत पड़े तब आप इसे निकाल करके यूज़ कर सकते हैं। तो आपको देखने को मिल जाती है यहाँ ring light और ये आपको मैनुअली स्विच देखने को मिल जाते हैं जिससे आप अपनी ब्राइटनेस कंट्रोल कर सकते हैं। प्लस के बटन से आप इसे बढ़ा सकते हो, माइनस से कम कर सकते हैं। इसमें तीन आपको स्विच देखने को मिल जाती हैं, तीन कलर देखने को मिल जाते हैं इस ring light में आपको, और जिससे आप यहाँ से इसे कंट्रोल कर सकते हैं और इस बटन से आप इसे ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं इसकी टेस्ट और इसे चालू करके देखते हैं ऑन करके कि ये देखने में कैसा दिखता है और कैसा रिस्पॉन्स देता है। और फटाफट से इसे कर लेते हैं असेंबल। तो दोस्तों चलिए फटाफट से कर लेते हैं अब हम इसको चेक कि ये हमारी ring light कितनी ब्राइटर हो सकती है और कितनी जो है इसकी ब्राइटनेस डाउन कर सकते हैं हम लोग। तो चलिए फटाफट से इसे हम यूएसबी की हेल्प से लगा देते हैं अपने। तो सबसे पहले लगाने से पहले हम आप लोगों को बताना चाहते हैं कि आप इसे अपने किसी भी फ़ोन के चार्जर से इसे कनेक्ट कर सकते हैं और कनेक्ट करने के बाद आप इसे यूज़ में ला सकते हैं। आपको इसके अंदर अलग से कोई भी आपको अडाप्टर नहीं मिलेगा, आपको अपना कोई भी फ़ोन का यूज़ करना पड़ेगा, आप उससे इसे ऑन कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इसे लगा देते हैं इस प्लग को और करते हैं अपने ring light को ऑन। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, प्लग और लगाते ही हमारा ये जो स्विच है ये जल गया है। इसमें ब्लू कलर की लाइट जल रही है, आप देख सकते हैं। तो अब चलिए करते हैं अपनी ring light को ऑन। इस स्विच से आप इसे ऑन ऑफ़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारी ring light ऑन हो गई है। तो चलिए अब इसकी ब्राइटनेस कम करते हैं। ये टेन टाइम्स ब्राइटर हो जाती है ये हमारी ring light और इसमें तीन कलर आपको देखने को मिल जाते हैं। एक तो आप सामने ये देख सकते हैं, ये थोड़ा ऑफ वाइट कलर का इसका, इसकी लाइट है और दूसरी चेंज करते हैं, ये आप देख सकते हैं वाइट हो जाती है ये लाइट हमारी। और थर्ड चेंज करते हैं तो आपको ये थोड़ा ऑरेंज कलर में देखने को मिल जाती है। तो आप देख सकते होंगे ring light की लाइट कुछ इतनी ज़्यादा ब्राइटर नहीं है, बट हमारी वीडियोस के लिए, हमारी फ़ोटोज़ के लिए और selfie के लिए बहुत ही परफेक्ट लाइट है ये। तो आप अगर बजट में लेना चाहते हैं तो आप इस ring light के लिए जा सकते हैं। तो अब अपनी वाइट लाइट पे आते हैं। तो आप वाइट लाइट देख सकते हैं, इतनी ज़्यादा ब्राइटर तो नहीं है जिससे आप एक्सपेक्टेशन कर रहे हो कि बहुत ज़्यादा ब्राइट होगी ये लाइट, तो उतनी लाइट नहीं है। बाकी आपके बजट के हिसाब से बहुत ही ठीक लाइट है। तो आप इससे आराम से यूट्यूब वीडियोस और अपने टिकटॉक वीडियोस या फिर इंस्टाग्राम वीडियोस, रील्स आप आसानी से शूट कर पाएंगे। बहुत ही अच्छी है और कॉम्पैक्ट है, आप इसे आराम से अपने बैग में ले जा कर के यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग बात कर लेते हैं इस ring light के साइज़ के बारे में कि जैसा कि इसके बॉक्स में लिखा हुआ आता है कि ये आपको मिल जाती है टेन इंचेस में। तो अभी हम इसे स्केल की हेल्प से मेजर करके देखेंगे कि टेन इंच ऑब्वियसली होती कैसी टेन इंच की ring light. तो अगर आप इसे ऐसे यहाँ से सामने से नापते हैं, मेज़र करते हैं यहाँ से यहाँ तक, तो आपको ये देखने को मिल जाती है टेन इंच में इसका पूरा साइज़, जो कि आपको पूरी ring light का साइज़ देखने को मिलता है। ये होती है टेन इंच की ring light. और अगर आप इसे ऐसे ring light, सिर्फ इसकी लाइट अगर आप मेज़र करते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है ये सिर्फ हमारी एक इंच की हो जाती है। ये आती है हमारी चौड़ाई इसकी जो है एक इंच की आती है और सेंटीमीटर में अगर आप देखें तो ये लगभग तीन सेंटीमीटर की आपको देखने को इसका साइज़ मिल जाता है। अब आप समझ गए होंगे इसकी जो लेंथ है और इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी, किस साइज़ की आती है। तो आप अगर इसे लेना चाहते हैं आपके यूज़ के लिए, अगर ये परफेक्ट है तो आप इसे ले सकते हैं। मैं इसे रिकमेंड करूँगा अगर आप बजट में लेना चाहते हैं तो। तो ये बहुत ही अच्छी ring light है। और अगर आपका बजट इसके ऊपर का है तो आप इससे ऊपर 18 इंच की आती है, आप उसके लिए जा सकते हैं, और जो कि बहुत ही अच्छी ring light आती है। तो असेंबल करने के बाद हमारी ring light कुछ इस तरह से देखने को मिल जाती है सामने, जैसे कि आप देख सकते हैं। और आप इसे अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, किसी भी डिग्री में आप इसे रोटेट कर सकते हैं, 360 डिग्री में आप रोटेट कर सकते हैं बहुत ही ईज़िली। तो आप देख सकते हैं ये ring light बहुत ही बजट फ्रेंडली है, आप इसे ले सकते हैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए और कमर्शियल यूज़ के लिए। आप यहाँ से इसे, इस tripod को जितना चाहे उतनी हाइट पे रख सकते हैं, जिससे आप अपनी वीडियो को आराम से शूट कर पाएंगे। tripod की लेंथ आपको बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है। ये नाइन फीट तक की आपका बड़ा हो जाता है tripod, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की वीडियो, हमें आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हमें ये ring light लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए इस बजट रेंज में, ये भी हमें ज़रूर बताएं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप उसे लाइक कर दें, और अगर आप किसी को रिकमेंड करना चाहते हैं तो आप उसे शेयर भी कर दें। मैं इस tripod और इस जो है ring light का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप वहां से लेना चाहते हैं तो आप वहां पे जा कर के इसे परचेज़ कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, be safe and thank you for watching.